इस वीडियो में आपको इस पाठ में आए प्रश्नों के लिखित उत्तर मिलेंगे। नमस्कार सभी को, hindi_kalakendra में आपका स्वागत है। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो पहले इसको सब्सक्राइब करें व बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। पढ़क्कू की सूझ। बच्चों, इस कविता को हमने इसके भाग एक में पढ़ा व समझा था। अब इसके अभ्यास प्रश्नों को देखते हैं। कविता में कहानी। पढ़क्कू की सूझ कविता में एक कहानी कही गई है। इस कहानी को तुम अपने शब्दों में लिखो। तो कविता में आपने जाना ना कि उसमें एक कहानी थी, उस कहानी को अपने शब्दों में लिखना है। जैसे, एक पढ़क्कू था जो तर्कशास्त्र पढ़ता था। जहाँ कोई बात नहीं होती वह वहां भी कोई नई बात बना लेता था। एक दिन की बात है, पढ़क्कू ने जब कोल्हू में बैल को अपने आप घूमते देखा तो वह चिंता में पड़ गया। पढ़क्कू सोचने लगा कि जरूर इसके मालिक ने इसे कोई तरकीब सिखा दी, तभी तो ये मालिक के बिना भी कोल्हू में चल रहा है। पढ़क्कू से रहा नहीं गया और उसने ये बात मालिक से पूछी कि बिना देखे तुम कैसे जान लेते हो कि कोल्हू में बैल घूम रहा है या खड़ा हुआ है? तब मालिक ने जवाब दिया कि क्या तुम बैल के गले में बंधी घंटी नहीं देख पा रहे हो? जब तक ये घंटी बजती रहती है तब तक मुझे कोई चिंता नहीं रहती। जैसे ही इस घंटी से आवाज आनी बंद होती है मुझे पता चल जाता है कि बैल रुक गया। मैं दौड़कर बैल की पूंछ पकड़ लेता हूँ और बैल फिर चलने लगता। इस पर पढ़क्कू ने कहा, तुम तो बिल्कुल बेवकूफ जैसी बातें कर रहे हो। ऐसा भी तो हो सकता है कि ये बैल एक जगह खड़ा खड़ा अपनी गर्दन हिलाता रहे और तुम्हें घंटी की आवाज आती रहे। तुम समझोगे कि बैल चल रहा है, लेकिन शाम तक एक बूंद तेल भी नहीं निकल पाएगा। इस बात पर मालिक हंसकर पढ़क्कू से बोला, जहां से तुमने ये ज्ञान सीखा है ना, वहीं जाकर अपना ये ज्ञान फैलाओ। यहाँ पर सब सही चल रहा है क्योंकि मेरा बैल अभी तक तर्कशास्त्र नहीं पढ़ पाया है। कवि की कविताएं। तीसरी कक्षा में तुमने ramdhari singh dinkar की कविता मिर्च का मजा पढ़ी थी। अब तुमने उन्हीं की कविता पढ़क्कू की सूझ पढ़ी। तो बच्चों, आपको याद होगा कि मिर्च का मजा कविता आपने कक्षा तीन में पढ़ी थी, जिसको भी ramdhari singh dinkar ने लिखा था, और ये आज वाली कविता भी उनकी लिखी हुई है। दोनों में से कौन सी कविता पढ़कर तुम्हें ज्यादा मजा आया? चाहो तो तीसरी की किताब फिर से देख सकते हो।
तो आपकी कक्षा तीन की कविता मिर्च का मज़ा एक बार फिर से पढ़ लेते हैं। मिर्च का मज़ा। एक काबुली वाले की कहते हैं लोग कहानी। लाल मिर्च को देख गया भर उसके मुँह में पानी। सोचा, क्या अच्छे दाने हैं, खाने से बल होगा, ये जरूर इस मौसम का कोई मीठा फल होगा। एक चवन्नी फेंक और झोली अपनी फैलाकर कुंजड़िन से बोला बेचारा, ज्यों त्यों कुछ समझाकर। लाल लाल पतली छिमी हो चीज अगर खाने की, तो हमको दो तोल छिमिया फकत चार आने की। हाँ, ये तो सब खाते हैं, कुंजड़िन बेचारी बोली, और सेर भर लाल मिर्च से भर दी उसकी झोली। मगन हुआ काबुली फली का सौदा सस्ता पाके, लगा चबाने मिर्च बैठकर नदी किनारे जाके। मगर मिर्च ने तुरंत जीभ पर अपना जोर दिखाया, मुँह सारा जल उठा और आँखों में जल भर आया। पर काबुल का मर्द लाल छिम्मी से क्यों मुख मोड़े, खर्च हुआ जिस पर उसको क्यों बिना सधाए छोड़े। आँखें पोंछते, दांत पीसते, रोते और रिसियाते, वह खाता ही रहा मिर्च की छिम्मी को सिसियाते। इतने में आ गया उधर से कोई एक सिपाही, बोला बेवकूफ क्या खाकर यूँ कर रहा तबाही। कहा काबुली ने, मैं हूँ आदमी न ऐसा वैसा, जा तू अपनी राह सिपाही, मैं खाता हूँ पैसा। तो इस कविता को भी ramdhari singh dinkar ने लिखा था। तो बच्चों आपको याद आ गई नहीं ये कविता? अब बताइए तुम्हें काबुली वाला ज़्यादा अच्छा लगा या पढ़क्कू या कोई भी अच्छा नहीं लगा? तो इनमें से आपको जो भी अच्छा लगा उसका नाम लिखना है। जैसे मुझे उन दोनों में से कोई भी अच्छा नहीं लगा। अपने साथियों के साथ मिलकर एक एक कविता ढूंढो, कविताएँ इकट्ठा करके कविता की एक किताब बनाओ। तो सारे बच्चे मिलकर एक एक कविता ढूंढो और उन सबको मिलाकर एक किताब बनाओ। मेहनत के मुहावरे। कोल्हू का बैल ऐसे व्यक्ति को कहते हैं जो कड़ी मेहनत करता है या जिससे कड़ी मेहनत करवाई जाती है। मेहनत और कोशिश से जुड़े कुछ और मुहावरे नीचे लिखे हैं, इनका वाक्यों में इस्तेमाल करो। जैसे दिन रात एक करना, जिसका अर्थ है लगातार कठिन परिश्रम करना या निरंतर परिश्रम करना। इसका वाक्यों में प्रयोग है, परीक्षा में अच्छे अंक लाने के लिए कनिका ने दिन रात एक कर दिया, यानी कनिका ने लगातार मेहनत करी।
पसीना बहाना। पसीना बहाना का अर्थ है बहुत मेहनत करना, जिसका वाक्यों में प्रयोग होगा, मजदूर ने घर चलाने के लिए पसीना बहाया, यानी मजदूर ने बहुत मेहनत करी। एड़ी चोटी का जोर लगाना, जिसका अर्थ है अपनी तरफ से पूरा प्रयास करना। वाक्य में प्रयोग है, कोरोना को रोकने के लिए सरकार ने एड़ी चोटी का जोर लगा दिया, यानी सरकार ने अपनी तरफ से पूरा प्रयास किया और कर रही है। पढ़क्कू। पढ़क्कू का नाम पढ़क्कू क्यों पड़ा होगा? वह बहुत अधिक पढ़ाई लिखाई करता था, इसलिए उसका नाम पढ़क्कू पड़ा होगा। तुम कौन सा काम खूब मन से करना चाहते हो, उसके आधार पर अपने लिए भी पढ़क्कू जैसा कोई शब्द सोचो। जैसे मैं मन लगाकर चित्रकारी करती हूँ तो नाम हो जाएगा चित्रकार। ऐसे ही आप जो काम करना चाहते हो वो लिखो और उसके हिसाब से नाम लिखो। अपना तरीका। हाँ, जब बजती नहीं दौड़ कर तनिक पूंछ धरता हूँ। पूंछ धरता हूँ का मतलब है पूंछ पकड़ लेता हूँ। नीचे लिखे वाक्यों को अपने शब्दों में लिखो। जैसे कविता में से ये चार लाइनें लिखी हुई हैं। मगर बूंद भर तेल सांझ तक भी क्या तुम पाओगे, बैल हमारा नहीं अभी तक मंतिक पढ़ पाया है। सिखा बैल को रखा इसने निश्चय कोई ढब है। जहां न कोई बात वहां भी नई बात गढ़ते थे। तो बच्चों, ये बात आपको कविता में समझ में आ गई होगी, वहां मैंने इनका अर्थ अच्छी तरह से समझाया है, लेकिन एक बार फिर से लिख देते हैं। मगर बूंद भर तेल सांझ तक भी क्या तुम पाओगे, शाम तक एक बूंद तेल भी नहीं मिलेगा। बैल हमारा नहीं अभी तक मंतिक पढ़ पाया है, मेरा बैल अभी तक तर्कशास्त्र नहीं पढ़ पाया है। सिखा बैल को रखा इसने निश्चय कोई ढब है, बैल को जरूर ही उसने कोई तरीका सिखा रखा है। जहां न कोई बात वहां भी नई बात गढ़ते थे, बिना बात के भी वह नई बात बना लेता था। गढ़ना, पढ़क्कू नई नई बातें गढ़ते थे। बताओ ये लोग क्या गढ़ते हैं? गढ़ने का अर्थ है नई नई बातें बनाना। वैसे ही सुनार क्या बनाते हैं? गहने। लोहार लोहे के औजार, ठठेरा बर्तन, कवि कविता, कुम्हार मिट्टी के बर्तन या घड़ा, लेखक कहानी।
अर्थ खोजो। नीचे दिए गए शब्दों के अर्थ अक्षर जाल में खोजो। तो यहाँ कुछ शब्द दिए गए हैं जिनका अर्थ यहाँ अक्षर जाल में छुपा हुआ है, जिसे आपको खोजना है। जैसे ढब, ढब का अर्थ क्या है? तरकीब या तरीका। तो यहाँ इसका ये रहा तरीका। भेद, भेद का अर्थ है राज। गजब, गजब का अर्थ है कमाल, ये कमाल। मंतिक, मंतिक का अर्थ है तर्कशास्त्र। छल, छल का अर्थ है धोखा। इस कविता को एक बार फिर से पढ़ें व समझें। क्या आपने कभी कोल्हू को देखा है? क्या इस मशीनी युग में बैल से ऐसा काम करवाना चाहिए? तो आप अपने विचार मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बता सकते हो। आप भी पढ़क्कू की तरह खूब पढ़ाई लिखाई किया करो। सुझावों व सुधारों के लिए कमेंट बॉक्स में लिखें। अगर हमारे वीडियो बन ही रहे हैं आपके फेवरेट, तो फिर क्यों ना करें इनको लाइक, सब्सक्राइब और रिकमेंड। हमें और बेहतर बनाने के लिए आप कर सकते हैं कमेंट। धन्यवाद।